घंटे के बाद जब मैंने चेक किया तो तीन लाख चौबीस हज़ार का मैक्स गया है भी हुई है, लेकिन ये बाद में कर दिया। तो देख सकते हो देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो पोको के F4 डिवाइस के लिए यहाँ पे एक mint Edition का अपडेट आ चुका है और आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसका परफॉर्मेंस क्या देखने को मिलता है, कस्टमाइजेशन क्या है, इसे आपको डालना चाहिए या फिर नहीं, जिससे आपको एक प्रॉपर आइडिया लगेगा क्या होगा और क्या नहीं होगा इसे डालने के बाद। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना, चैनल पर नए तो प्लीज़ Subscribe जरूर करना। सबसे पहले चीज़ देखो यहाँ पे भाई मैं डायनेमिक वॉलपेपर जो है वो यूज कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे ये फीचर्स अनलॉक करके दिया जाता है जिससे आप इसका बेनिफिट ले पाओगे। साथ साथ ऐप्स ओपनिंग एंड क्लोजिंग में आपको एनिमेशन नहीं मिलता क्योंकि आइकन थोड़े डिफरेंट है, जहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके से ये एनिमेट करता है, लेकिन जो आइकन एनिमेशन है वो मिसिंग है। आप सिस्टम डिफॉल्ट आइकन डालोगे तब आपको एनिमेशन देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो आइकन पैक है वो डिफरेंट यूज किया गया है, जिसकी वजह से आपको आइकन एनिमेशन यहाँ पे नहीं नजर आता, बट वो आपको मिल जाएगा। यहाँ पे डिवाइस के अंदर आते हैं तो poco f4 देखने को मिल जाता है। डिटेल एंड स्पेक्स की बात करें तो यहाँ पे जो वर्जन है हाइपर मिंट का वो है 2.0.104, जहाँ पे आपको एंड्रॉयड 15 4 मंथ का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच मिलता है। नो कर्नल यहाँ पे बाय डिफॉल्ट यूज करा गया है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे की ओर आपको देखने को मिलता है नोट्स वगैरह, और बाकी यहाँ पे जो एनिमेशन है सेटिंग के वो आपको काफ़ी हद तक सही देखने को मिलते हैं, कोई शिकायत नहीं है। एडिशनल में अगर हम लैंग्वेज सपोर्ट की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको मल्टी लैंग्वेज अनलॉक मिल जाता है, जो कि ज़्यादा तो नहीं है लेकिन हाँ मल्टी है, तो यहाँ पे आप अपने नेटिव लैंग्वेज को फाइंड आउट करके यूज कर पाओगे। साथ साथ यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो मिलता है, जहाँ पे साइडबार वगैरह आपको मिल जाता है, कॉल टूल बॉक्स भी आपको देखने को मिल जाता है, और यहाँ पे user account, additional app setting, developer का मैंने ऑन किया है क्योंकि फर्स्ट टाइम जब मैं पीसी से कनेक्ट करा था तो फाइल ट्रांसफर का कोई ऑप्शन ही नहीं आ रहा था, तो मैंने डेवलपर सेटिंग ऑन करके वहाँ से ऑप्शन सेलेक्ट किया, तब जाके काम बना। यहाँ पे मैंने परफॉर्मेंस को बूस्ट करके चेक किया कि क्या रिजल्ट आता है, कितना फ़र्क पड़ा या नहीं, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा क्या फ़र्क पड़ा एक्चुअली में। बाकी यहाँ पे चार्जिंग के ऑप्शन मिलते हैं, ये आपको हेल्थ वगैरह मिल जाता है, बैटरी प्रोटेक्शन भी दिया गया स्मार्ट चार्जिंग का, और बाकी वही कॉमन से basic option. Screen on timing भी यहाँ पे है और मैंने अच्छा खासा यूज भी कर रखा है। डिस्प्ले के अंदर यहाँ पे डार्क मोड की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ वही एक एप्लीकेशन वर्किंग है, ये फिक्स होता तो बेटर होता क्योंकि ये चाइना का इशू है और चाइना पे बेस है, जिसकी वजह से मे भी हमारे मेंटेनर भूल गए होंगे इसे ठीक करना। तो ऐसे भी डार्क मोड में अगर इंडिविजुअल ऐप यूज करते हो तो आप पे काम का है, अदरवाइज इग्नोर मार सकते हो। यहाँ पे एडवांस टेक्सचर आपको मिल जाता है। रिफ्रेश रेट मैं अभी तक बाय डिफॉल्ट पे ही रख रखा हूँ, बट आप चाहो तो इसे 120 पे कर लेना क्योंकि ये 60 पे था, अब यहाँ पर स्मूथनेस में आपको इंक्रीज देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से ये अगर आप बढ़ाते हो तो आपको बेनिफिट मिलेगा। फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपके प्रॉपर वर्किंग रहते हैं तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आता। और रही बात फेस अनलॉक, तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा अनलॉक हो रहा है ईजिली, ठीक है। बाकी यहाँ पे अगर लॉन्चर की बात करते हैं तो काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पे ऑन करी गई है, जैसे कि यहाँ पे आपको जो पॉप अप स्टाइल रिसेंट देखने को मिल जाता है, सेंटर का, हाइट का, रीस्टार्ट का बटन, और यहाँ पे आप देख पाओगे कि जो आईफोन वाला एनिमेशन लुक है ना वो आपको देखने को मिलता है। और कई सारे टैब यहाँ पे मैं समझो कि मैक्सिमम मैंने सारे एप्लीकेशन ऑन कर रखे हैं और सारे यहाँ पे काफ़ी स्मूथली काम कर रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं आता। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे अच्छा लगा। ओल्ड विजेट आप यहाँ से ऑन कर सकते हो। बाकी सर्कल टू सर्च दिया गया है, बैक टू प्रीवियस ऐप दिया गया है। यहाँ पे पिल अप एनिमेशन है, स्मूथ एनिमेशन के ऑप्शन मिल जाते हैं, यूआई ऑप्टिमाइज एनिमेशन का ऑप्शन मिल जाता है, डबल टैप का ऑप्शन है, सर्च बार का ऑप्शन है और यहाँ पे न्यू अनलॉकिंग एनिमेशन भी आपको मिलते हैं, यानी कई सारे एनिमेशन के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे हम बात करते हैं नोटिफिकेशन की, तो नोटिफिकेशन हिस्ट्री, नोटिफिकेशन स्टाइल और बाकी यहाँ पे आपको नंबर के जगह डायरेक्ट लिमिट और अनलिमिटेड लिखा गया है। बाकी यहाँ पे डेटा सेवर यहीं पे ऐड किया गया है, जो कि आप यहाँ पे देख पाओगे डेटा सेवर वगैरह यहाँ से कुछ इस तरीके से सिस्टम ऐप को रिस्ट्रिक्ट वगैरह है जो कर सकते हो। एक नया ऑप्शन आपको मिलता है पर ऐप लैंग्वेज सेशन भी यहाँ पे ऐड किया गया है, जो कि सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब और क्रोम सेलेक्ट करता है, डिटेक्ट करता है। बाकी यहाँ पे आपको वही सारे कॉमन से बेसिक ऑप्शन मिलते हैं। तो दो तीन ऑप्शन यहाँ पे नए हैं जो कि पहले आपको देखने को नहीं मिलते थे। बाकी यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे ज़्यादा कुछ नहीं है, पॉकेट मोड वगैरह आपको मिल जाता है। पर्सनलाइज के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स मुझे लगा वो है डायनेमिक का, जो कि यहाँ पे ऐड किया गया। बट प्रॉब्लम की बात यह है कि सारे वॉलपेपर पे एक ढंग से काम नहीं करता है, कुछ को तो भाई घंटों घंटों टाइम लेता है और जनरेट करके नहीं दे पाता। जैसे कि मैं इस इमेज को कर रहा था तो अभी तक प्रोसेसिंग में यहाँ पे दिखाता है, लेकिन वो हुआ नहीं। सेम चीज़ यहाँ पे इसके साथ भी हुई है, लेकिन ये बाद में कर दिया। तो देख सकते हो देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, तो काम करता है लेकिन समटाइम काफ़ी ज़्यादा डिले कर देता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा देख लेना, अप्लाई करके बस स्क्रीन को ऑन रखना कुछ टाइम के लिए, उसके बाद ये जनरेट करके देगा और भाई काफ़ी सही तरीके से ये काम कर जाता है। तो ये मुझे बेहद पसंद आया है। बाकी यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन के अंदर या स्मार्ट जो लॉक स्क्रीन का ऑप्शन है वो भी दिया गया है, टेन सेकंड को अनलॉक भी किया गया है। बट मैं भाई इसका ज़्यादा यूज नहीं करता, जब से ये जो डायनेमिक वॉलपेपर के फीचर्स आए ना, ये मुझे थोड़ा ज़्यादा बेहतरीन लगते हैं, लेकिन आपको अपनी पसंद है, आप अपने हिसाब से इसे यूज कर सकते हो। बाकी और कुछ खास यहाँ पे नया एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन नहीं दिया गया। एक छोटा सा ग्लिच टाइप का मैं कहूँगा कि है, जैसे कि आप देखो स्लाइड करूँगा ना तो हाइपर जो है मिंट ये इसके ऊपर ओवरलैप हो जाता है, जो कि नहीं आना चाहिए। तो ये छोटा सा यहाँ पे ग्लिच है एक तरीके से, जो कि आने वाले टाइम में सॉल्व हो जाएगा, कोई बड़ा इशू नहीं है। तो ये इग्नोर करने वाली चीज़ है, इग्नोर कर लेना है। बाकी यहाँ पे हम बात करें विजेट सपोर्ट की, तो आपको मिल जाता है वही चैनल और विजेट सपोर्ट, तो जैसा भी चाहिए वैसा आप यहाँ पे अनलॉक दिया गया है, यूज कर सकते हो। एक विजेट मैं फिलहाल अप्लाई भी कर रखा हूँ। और कंट्रोल सेंटर आपको हल्का सा डिफरेंट मॉडिफाइड देखने को मिल जाता है, और एक सेटिंग मैंने ऑन कर दिया जिसकी वजह से ये डेटा सेवर का ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है, जो कि यहाँ से ऑन एंड ऑफ कर पाएंगे। ये पहले से नहीं था, लेकिन मैंने सेटिंग को ऑन किया इसलिए यहाँ पे ऐड हुआ है। तो बाकी आप अपने हिसाब से चीज़ें कर सकते हो। अब रही बात यहाँ पे परफॉर्मेंस क्या निकल के आता है, तो उसके ऊपर हम एक नज़र डालते हैं। और साथ साथ अगर हम टूल बॉक्स की बात करते हैं तो टूल बॉक्स में वन रिफ्रेश रेट और थिएटर मोड वगैरह भी दिया गया है, जो कि आप देख सकते हो। रही बात यहाँ पे रिजल्ट, तो यहाँ पे गीकबेंच काफ़ी ज़्यादा डाउन साइड देखने को मिला और वन डे के बाद टेस्टिंग भी किया तो भी कुछ खास इंप्रूवमेंट नहीं आया। यानी इस poco f4 में जैसा गीकबेंच के टाइम में रोता धोता रहता है ना, वो सेम चीज़ यहाँ पे नज़र आ जाती है, जो कि भाई कुछ खास नहीं है। वहीं पे चार्जिंग मैंने चेक किया, 24 में 27 गया, गर्मी का टाइम बहुत ज़्यादा है इसलिए थोड़ा स्लो चार्जिंग दिखाई दिया मुझे। वहीं पे सीपीयू टोटल आप देखो फर्स्ट डे जब मैंने रोम को फ्लैश किया था ग्राफ तो काफ़ी ग्रीन है, लेकिन स्कोर के ऊपर नजर डालोगे तो काफ़ी ज़्यादा डाउन है, जो कि जो कि दो लाख बानवे हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे दो लाख सत्तर हज़ार है, नाइन्टी फाइव का परसेंटेज है। परसेंटेज काफ़ी अच्छा है, स्टेबल भी है, बट ग्राफ उतना ज़्यादा हाई बूस्ट नहीं है। लेकिन वहीं पे देख सकते हो वन डे के बाद जब मैंने चेक किया तो तीन लाख चौबीस हज़ार का मैक्स गया है और मिनिमम यहाँ पे दो लाख अंठानवे हज़ार है, नाइन्टी फोर का परसेंटेज है, यानी सी पी यू रिजल्ट काफ़ी बेहतरीन है। वन डे के बाद जब रोम सेटल हो जाता है अच्छे तरीके से तो अपना रंग दिखाता है। वहीं पे बात करें बैटरी ड्रॉप की और अन टू टू स्कोर की, तो अन टू टू स्कोर काफ़ी बेहतरीन है, जो कि बहुत कम है, लेकिन इधर रिसेंटली दो तीन महीने से रोम दिए हैं जिनमें इस टाइप के स्कोर आए हैं और ये चीज़ पसंद आया। बैटरी ड्रॉप जो कि सिक्सटी टू के बाद मॉर्निंग में आता है फिफ्टी सेवन, तो ये थोड़ा सा मुझे ज़्यादा लगा है, वो है फाइव परसेंट का, जो कि आप देख सकते हो एट आवर्स फोर्टी सेवन मिनट में है। तो ये इशू करेगा मे बी, लेकिन उतना भी ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी ज़्यादा तो है ही भाई। गीकबेंच तो ज़्यादा गया नहीं, डिवाइस आपको सर्टिफाइड मिलता है तो इससे रिलेटेड दिक्कत नहीं आएगी, एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पे बूट लोडर स्पूफ किया गया है, तो कुछ एप्लीकेशन ऐसे यूज करते हो जहाँ पे बूट लोडर अनलॉक के बाद दिक्कत करती है, तो इसमें ये चीज़ नहीं होगी। फोटो स्टोरेज आपको यहाँ पे अनलॉक मिलता है, अच्छी बात है। डिवाइस का स्क्रीनशॉट फ्रेम ऐड किया गया है जो कि काम करता है, और साथ साथ कैमरा वगैरह मैंने चेक कर रखा है, कैमरा वर्किंग है। गेमिंग के अंदर ज़्यादा सेटिंग अनलॉक नहीं किया गया, बट आपको एक्सट्रीम प्लस अनलॉक मिल जाता है, तो अल्ट्रा एक्सट्रीम होता तो बेटर होता, बट ये चीज़ यहाँ पर आपको नहीं मिलती। तो टोटल यही सारी चीज़ आपको इस रोम की तरफ से देखने को मिलती है, और आई होप कि आपको आइडिया लग गया है कि इस रोम को डालना है या नहीं। रोम काफ़ी सही है, बस बैटरी से रिलेटेड एक छोटी सी दिक्कत मुझे लगी है, जो कि वो इतनी बड़ी दिक्कत नहीं है लेकिन फिर भी है। तो डिसाइड आपके ऊपर है, आप क्या करना चाहते हो, इसके साथ डालना है या फिर नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है या कोई और रोम यूज करना है, कमेंट जरूर करना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, और वही फ्लैशिंग गाइड आपका रहेगा, रिकवरी से फ्लैश एंड फॉर्मेट कर लो, या फिर आप है जो बैट फाइल रन करके फ्लैश और फॉर्मेट कर सकते हो, क्योंकि ये जो है हाइब्रिड रोम आता है, तो मर्जी आपकी है। मैंने अल्टीमेट रोम फ्लैशिंग गाइड का वीडियो दे रखा है, उसे देख लेना और इसे इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। बाय।